राधे राधे दोस्तों, गोपाष्टमी के दिन घर पर हम पूजा कैसे करेंगे, चलिए आज इस वीडियो में देख लेते हैं। गोपाष्टमी के दिन अत्यंत पावन दिन होता है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण के साथ साथ गौ माता और बछड़े की पूजन किया जाता है। गौ माता को चारा खिलाना, गुड़ खिलाना, चना खिलाना बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। गौ माता के लिए श्रृंगार तथा शॉल की दान भी इस समय आप कर सकते हैं। अगर गौ माता अवेलेबल नहीं होती है तो आप घर पर कैसे पूजा करेंगे, चलिए इस वीडियो में देख लेते हैं। तो इस पूजा में सबसे पहले हम गणेश जी की पूजा करेंगे, उनके आह्वान करेंगे। और अगर आप मंदिर में ही पूजा कर रहे हैं तो आपका अलग से गणेश जी की पूजा अलग से करने की, बैठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चौकी लगाया है तो आप गणेश जी को विराजमान कर लीजिएगा। इसके बाद देखिए कान्हा जी के जो बाल स्वरूप है, छोटे से लड्डू गोपाल जी अगर आपके घर में विराजमान है तो उनकी पूजा अर्चना जरूर किया जाता है। आप चाहे तो पंचामृत से या कच्चे दूध से स्नान करा सकते हैं और इस तरह से स्नान होने के बाद बढ़िया श्रृंगार करके उनको आसन दीजिए। तो भगवान कान्हा जी की आज पूजा जरूर की जाती है। और इसके बाद जो आपके पास गोपा गौ माता का जो विग्रह है, साथ में बछड़े हैं, तो उनका स्नान होता है। हल्दी युक्त पानी से आज गो गो को नहलाया जाता है। मतलब जो ओरिजिनल गौ माता होता है ना, उनको भी हल्दी युक्त पानी से नहलाया जाता है। बहुत ही अच्छी तरह से पोंछ के साफ करके पूरे बॉडी में उनको तिलक लगाया जाता है, सिंदूर से हल्दी से तिलक लगाया जाता है। बहुत ही बढ़िया तरीके से उनको सजाया जाता है। गले में उनका घंटी बांधना इस दिन बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। आप चाहे तो चांदी की एक छोटी सी घंटी या पीतल का छोटा सा कोई घंटी अपनी गोमाता के गले में इस दिन बांध सकते हैं। तो इस तरह से बछड़े के अगर बड़ा मूर्ति है तो आप बछड़े के लिए भी एक छोटा सा घंटी ला के बांध सकते हैं। तो देखिए इसके बाद गोमाता का भी स्नान होने के बाद हम अक्षत का आसन लगाएंगे और गोमाता को यहाँ पे विराजमान करेंगे। गोमाता में तैंतीस कोटि देवी देवता का वास होता है। तो जब भी हम गोमाता का सेवा करते हैं, उनको चारा खिलाते हैं, खाना खिलाते हैं, दान करते हैं कुछ गोमाता के नाम से, तो हमें बहुत ज़्यादा पुण्य फल की प्राप्ति होती है। अब हम सभी भगवान को वस्त्र चढ़ाएंगे। ओम वस्त्रम समर्पयामि इस मंत्र का जप करते हुए सभी भगवान को वस्त्र चढ़ाएंगे, गोमाता को वस्त्र चढ़ाएंगे। आप चाहे तो गोमाता के लिए चुनरी ला सकते हैं, शॉल ला सकते हैं। और जो पहले अपने घर पे चढ़ा दीजिएगा, फिर आपके घर में जो दूध वगैरह देने आते हैं, जो भैया आते हैं, उनको आप दे सकते हैं कि वो अपने गोमाता को उड़ा दे। तो इस तरह से गोमाता के लिए आपका कुछ दान भी हो जाता है। इसके बाद हम सभी भगवान को टीका करेंगे। चंदन का टीका करना बहुत ही शुभ माना जाता है। तो हम सभी भगवान को चंदन का, रोली का इत्यादि टीका करेंगे, अक्षत चढ़ाएंगे। जैसे हम सभी पूजा में नॉर्मल पूजा करते हैं उसी तरह से पूजा कर लेंगे। फिर हमारे पास अगर फूल है तो हम फूल चढ़ाएंगे और कान्हा जी को हम तुलसी दल चढ़ाएंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा गणेश जी को तुलसी नहीं चढ़ती है, तो गणेश जी को आप तुलसी नहीं चढ़ाएंगे।
तो इसी तरह से हमें गो गोपाष्टमी के दिन पूजा करनी है अपने घर में गौ माता का आशीर्वाद की प्राप्ति के लिए। कहते हैं जो गौ माता का पूजा सेवा करते हैं उनके घर में धन धान्य का सुख समृद्धि का कभी कमी नहीं होती है। जिनको भी अपने संतान की इच्छा है वो गोमाता का पूजन सेवा जरूर करे और गोपाष्टमी के दिन गोमाता के लिए कुछ दान जरूर करे। इससे संतान के लिए बहुत अच्छा रहता है, संतान की सर्वथा उन्नति होती है और जो भी संतान प्राप्ति के लिए इस पूजा को व्रत को करना चाहते हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा रहता है। इसके बाद देखिए हम धूप दीप दिखाएंगे, भोग चढ़ाएंगे। भोग में आप भगवान को कुछ मिठाई का भोग लगा सकते हैं, जो भी पकवान आप बनाएंगे शुद्ध सात्विक तरीके से वो भोग आप लगा सकते हैं भगवान को। गौ माता को आप चारा चढ़ा सकते हैं, चना दाल चढ़ा सकते हैं, भीगा हुआ जो मोट बजरा वगैरह आता है, जो भी सब्जी होता है, फल होता है, जो गौ माता खाते हैं तो गौ माता खाते हैं, ऐसे कोई भी चीज़ आप भगवान को गौ माता को चढ़ा सकते हैं। बाद में आप चाहे तो एक दो चीज़ें अपने घर के लिए रख लीजिए और बाकी अपने गौ माता को जो ओरिजिनल गौ माता है उनको खिला दीजिएगा, ये बहुत अच्छा रहता है। इसके बाद हम आरती कर लेंगे, गणेश जी की आरती कर लीजिएगा, कान्हा जी की, गौ माता को भी हम आरती दिखाएंगे। और अगर आरती नहीं आती है तो पाँच या सात बार इस तरह से ओमकार के शेप में आप घुमाइए तो उसे भी आरती के तरह ही देखा जाता है। आरती होने के बाद हाथ में थोड़ी सी जल लेके आरती के चारों तरफ इस तरह से घुमा लेंगे और आरती को शीतल यानी कि ठंडा कर लेंगे। तो इस तरह से हमारे आरती भी कंप्लीट हो जाता है। तो आपके पास अगर गोमाता का कथा है, गोपाष्टमी की कथा है बुक में, तो आप वो भी ज़रूर पढ़िए और बच्चों को भी सुनाइए, ताकि बच्चों को भी हमारा रीति रिवाज संस्कार संस्कार संस्कृति संबंधी ज्ञान हो, वो भी कुछ जान सकें। थोड़ी सी दक्षिणा हम रख देंगे अगले दिन गोमाता के लिए, कुछ खरीद के आप इस दक्षिणा से कुछ खरीद के दान कर सकते हैं, या सीधा इस दक्षिणा को गो गोमाता जहाँ रहते हैं, मतलब जो गौशाला है वहाँ पर जाके आप दान कर सकते हैं। तो इसी तरह से घर पर बहुत ही सरल विधि से हम गोमाता का पूजा कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी भाई बंधुओं को हरे कृष्णा, राधे राधे। और हाँ, वीडियो पसंद आ रही है तो please like share and comment, channel को सब्सक्राइब करके रखिएगा। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।